Hi friends, welcome to EDUCATION NIKETAN. जैसे कि हम लोगों का current affairs, uh, daily current affairs का सीरीज़ चल रहा है, तो उसी क्रम में ये थर्ड वीडियो है, अ, जहाँ पे हम डिस्कस करते हैं Daily current affairs. अ, तो आज जैसे कि थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी है, तो हम आज की न्यूज़ डिस्कस करेंगे यहाँ पर। तो जो फर्स्ट न्यूज़ है that is from Bihar. Uh, Bihar second rail tunnel 903 feet long becomes operational. Uh, Bihar में एक नई रेल टनल, टनल स्टार्ट हुई है जिसकी लेंथ है 903 feet. This is the second rail tunnel, ये आपको ध्यान रखना है, सेकेंड रेल टनल है और जो लेंथ है रेल टनल की that is 903 feet. The first rail tunnel was built in 1861 to 1865 period between Jamalpur Bhagalpur Sahibganj. जो पहली रेल टनल थी वो बनी थी जमालपुर भागलपुर साहिबगंज के बीच में, काफ़ी पहले अराउंड एटीन सिक्सटीज़ के आसपास। And that tunnel was in Munger, और ये टनल भी मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में ही है। The rail tunnel will present the glorious story of Munger. A side wall has been made at both its entrance and exit. The historical religious heritage of the district has been presented through paintings on this wall. तो ये जो टनल है वो मुंगेर की ग्लोरियस स्टोरी को प्रेजेंट करेगा और हिस्टोरिकल रिलीजियस जो हेरिटेज है इस डिस्ट्रिक्ट, इस डिस्ट्रिक्ट के, उनको भी ये प्रेजेंट किया गया है, अ, टनल के वॉल्स पे, दीवारों पे पेंटिंग के द्वारा। फाइन। जो सेकंड न्यूज़ है that is from Bihar legislative elections. तो अन-, कुछ दिनों में ही, कुछ दिनों में Bihar में लेजिस्लेटिव काउंसिल के इलेक्शंस होने वाले हैं, तो उसके रिगार्डिंग ही ये न्यूज़, अ, ये खबरों में है ये न्यूज़। तो हम बात कर लेते हैं कि forthcoming elections to the state legislative council from 24 local authorities constituencies are about to held. तो 24 कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लिए ये इलेक्शंस होने वाले हैं और ये है Bihar लेजिस्लेटिव काउंसिल, इसको जिसको Bihar विधान परिषद भी कहते हैं। Uh, this is part of bicameral legislature. ये बाई कैमरल लेजिस्लेचर का पार्ट है। जैसे कि अगर हम सेंटर की बात करें तो वहाँ पे होता है लोकसभा और राज्यसभा, वैसे ही कुछ States में होते हैं, हो, असेंबली होती है, लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल, दो हाउसेज होते हैं। तो अगर हम बात करें कि कहाँ कहाँ पे ये, अ, बाई कैमरल सिस्टम है, तो ये कुछ छः States हैं जहाँ पे बाई कैमरल सिस्टम है। And those states are Andhra Pradesh, Telangana, Uttar Pradesh, Bihar, Maharashtra and Karnataka. Article 169 of the Indian constitution, Indian constitution का आर्टिकल 169 है जिसके तहत किसी भी स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल को स्टार्ट, अबॉलिश, स्टार्ट और अबॉलिश किया जा सकता है, मतलब क्रिएट कर सकते हैं और उसको अबॉलिश कर सकते हैं, अ, आर्टिकल 169 के तहत। Fine, let's move to our, uh, next news. Next news is Rajiv Gandhi भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना। तो ये जो न्यूज़ है that is from Chhattisgarh.
छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है that it will provide a financial assistance scheme, financial assistance to the landless labourers. जो भूमिहीन लेबरर्स हैं स्टेट में, छत्तीसगढ़ में, उनके लिए एक स्कीम, ये स्कीम स्टार्ट की गई है, जिसका नाम है राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना। इसके तहत इन लेबरर्स को हर साल छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे। Nearly 4.5 lakh landless families of M G MNREGA labourers will be benefited. मतलब अराउंड 4.5 लाख जो लैंडलेस फैमिलीज़ हैं वो उन्हें इनसे फ़ायदा मिलेगा। अगर हम कुछ स्टैटिक फैक्ट्स की बात कर लें तो चीफ मिनिस्टर हैं छत्तीसगढ़ के भूपे, भूपेश बघेल एंड जो गवर्नर हैं वो हैं अनुसुईया यूके। जो फोर्थ न्यूज़ है, India ASEAN digital work plan 2022 approved. तो रिसेंटली क्या हुआ है, second ASEAN digital ministers meeting was held. ये ASEAN डिजिटल मिनिस्टर्स मीटिंग है, ये भी आयोजित हुआ था, जहां पे India ASEAN digital work plan 2022 को अप्रूव किया गया। जिसका मकसद है, अगर हम कहें तो इसका मकसद है कि जो साइबर फ्रॉड है उसको रोकना, और जो कई बार काउंटरफेट फ़ोन्स हैं या फेक या फिर जो फ़ोन जेन्युइन नहीं है, फेक हैं, उन्हें यूज़ करते हैं, उन पे रोक लगाना, और जो वाईफाई एक्सेस की जो एक्सेसिबिलिटी है सिटीजन्स के लिए उसको इम्प्रूव करना। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे कि सेकंड एशियान डिजिटल मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई है जिसमें India ASEAN digital work plan 2022 को अप्रूव किया गया। इसका मकसद, सिंपल सी बात मैं कहूँ तो इसका मकसद है कि जो साइबर से रिलेटेड जितने भी क्राइम्स हैं या फिर फ्रॉड्स हैं उस पर रोक लगाने, रोक लगाना इनका मकसद है। ASEAN की फुल फॉर्म क्या है? All South East Asian Nations. और एशियन कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं? Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam. Fine. अब यहाँ देख सकते हैं हमारे पास मैप भी है। I have also shared map with you. सारी कंट्री जितनी मैंने अभी गिनाई है सारे यहाँ पे देख सकते हैं और आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि कहाँ पे ये कंट्री सिचुएटेड है। नेक्स्ट न्यूज़ है Rani Gaidinliu रेलवे स्टेशन। तो रिसेंटली क्या है कि पहली बार पहली goods train Rani Gaidinliu railway station पहुंची है, which is situated in Manipur Tamenglong district. और ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि पहले ये जो Rani Gaidinliu रेलवे स्टेशन है इसका नाम हुआ करता था केमे रेलवे स्टेशन, और इसका नाम इनके नाम पर, इनके नाम पर रख दिया गया टू ऑनर, टू ऑनर हर, उनको ऑनर करने के लिए। She was a freedom fighter who had revolted against British. ये फ्रीडम फाइटर थी और इन्होंने ब्रिटिश के अगेंस्ट रिवोल्ट किया था। इनके बारे में थोड़ी बात कर लें। Rani Gaidinliu was born on January 26 1915। ये 1915 में इनका जन्म हुआ था and she was a Naga spiritual leader.
Rani started a serious revolt against the British. वो उन्होंने ब्रिटिश के खिलाफ एक सीरियस रिवोल्ट स्टार्ट किया था, जिसकी वजह से उन्हें जेल भी हुई थी और सज़ा सुनाई गई थी लाइफ टाइम की। But she was release after 14 years in 1947, जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तब उन्हें रिलीज़ कर दिया गया। अब मणिपुर के बारे में थोड़ी बात कर लें। Chief minister of Manipur N Biren Singh, governor of Manipur La Ganesan and capital is Imphal. अग, अगली न्यूज़ देखें, Nordstreampipeline. तो ये, ये, ये क्यों न्यूज़ में है? तो एक्चुअली क्या हो रहा है कि रशिया यूक्रेन, यूक्रेन की क्राइसिस के बारे में आपने सुना होगा, आपने पढ़ा भी होगा, वहाँ क्राइसिस चल रहा है। तो उसके मद्देनज़र ये न्यू, ये, ये Nordstreampipeline है, न्यूज़ का पार्ट बन, बन, बन रही है हमारे पास। तो अगर हम इसकी बात करें तो it is a 1200 kilometres gas pipeline running from western Russia to north eastern Germany under the Baltic Sea. तो ये एक पाइपलाइन है, गैस पाइपलाइन है जो कि रशिया से लेके जर्मनी तक जाती है और जहाँ पे it can pump 15 billion cubic metres of gas, जहाँ पे रशिया हर साल जर्मनी को 15 billion cubic metre of gas provide कर सकता है। और न्यूज़ में क्यों है कि अगर रशिया, अगर रशिया किसी भी तरह से, अ, यूक्रेन के ऊपर डोमिनेट करने लगता है या फिर उनके ऊपर हावी होता है, तो ये यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो इस प्रोजेक्ट को होल्ड कर सकती हैं, इस प्रोजेक्ट पे रोक लगा सकती हैं। That is why this stream pipeline is part of our news. यहाँ पे देख सकते हैं ये पाइपलाइन है, here it is Russia और ये रशिया है और यहाँ पे यूरोपियन कंट्रीज़ हैं और यहाँ नीचे देख सकते हैं, अ, जर्मनी जो कि ग्रीन कलर में है। तो ये पाइपलाइन रशिया से निकल के जर्मनी की तरफ जाती है। अ, अगली न्यूज़ देखें, navy inducts two advance light helicopters in Port Blair. तो इंडियन नेवी ने A L H Dhruv M K three which is a light helicopters, advance light helicopters हैं, उसे इंडक्ट किया है। कहाँ इंडक्ट किया है? इन पोर्ट ब्लेयर में। A L H M K three has been designed and developed by Hindustan Aeronautical Limited. इसे डिज़ाइन एंड डेवलप किया गया है एच एल के द्वारा। और इसके फीचर्स की बात कर लें तो it has Shakti engines, modern radar, electro optical sensors, capable of carry out missions day and night with 14 soldiers. इसके पास कैपेबिलिटी है कि ये कैरी आउट करे मिशंस दिन और रात दोनों में विद 14 सोल्जर्स। बात कर लें in chief of Indian Navy admiral R Hari Kumar. और हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स, एरोनॉटिक्स लिमिटेड की बात करें तो सी एम डी है Shri R Madhavan and its headquarters are in Bengaluru. Next news is IREDA, Indian Renewable Energy Development Agency, has signed a M O U with Goa Shipyard Limited.
IREDA ने गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के साथ टाई अप किया है to provide technical assistance to setup solar solar rooftop project. मतलब कि uh, दोनों दोनों ने जो ये टाई अप किया है IREDA और गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने, ताकि वो गोवा में रूफटॉप सोलर पावर प्रोजेक्ट को सेटअप कर सकें, जहाँ पे IRDA technical assistance provide करेगा गोवा शिपयार्ड लिमिटेड को। फाइन। IREDA की बात कर लें तो CMD हैं प्रदीप कुमार दास, हेडक्वार्टर्स हैं IRDA के न्यू दिल्ली में। मिनिस्ट्री है, it is a PSU under Ministry of New and Renewable Energy and who is Minister of New and Renewable Energy? Rajkumar Singh और R K Singh. Goa Shipyard Limited headquarters are in Goa. जो CMD हैं Bharat Bhushan Nagpal and it comes under the Ministry of Defence. It is a PSU and who is Minister of Defence? Rajnath Singh. All right. Uh, next news. Rafaelnadal win men's single title at Australian Open 2022. Uh, तो रिसेंटली Rafaelnadal ने मेंस सिंगल टाइटल को जीता है। That was held in Melbourne, Australian Open 2022. Uh, it was his record 21st Grand Slam title and first Grand Slam ma- major since 2020 French Open triumph. Uh, the most important thing here is he has become the only player to win the most Grand Slam titles. ये नाउ अब ये पहले खिलाड़ी बन गए हैं और ये he is the only player जिन्होंने सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम टाइटल्स जीते हैं। Who? Rafaelnadal. Rafaelnadal ने क्या जीता है? Men single title at Australian Open by defeating Daniil Medvedev where in Melbourne. Alright, now Honduras gets its first woman president. तो होंडुरास एक कंट्री है which is situated in North America. उन्होंने फर्स्ट टाइम एक वुमन प्रेसिडेंट को इलेक्ट किया है and the name of the president is Xiomara Castro. Fine. अब होंडुरास के बारे में देख लें तो capital of Honduras is Tegucigalpa. President is Xiomara Castro, अभी अभी इलेक्ट हुए हैं। Currency is Honduran lempira and it is situated in continent North America. यहाँ मैप देख सकते हैं, ये होंडुरास है, इसके आसपास की कंट्रीज हैं Guatemala, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica. तो these are the countries and that is the country situated in which continent? North America.
Now the next news, Tata Steel to buy Neelachal Ispat Nigam for rupees 12,100 crore. Uh, तो टाटा स्टील ने नीलांचल इस्पात निगम लिमिटेड को खरीद लिया है कितने रुपए में? 12,100 करोड़ में। ये न्यूज़ क्यों इंपॉर्टेंट है? ये कई बार डिफरेंट एग्जाम्स होते हैं लाइक सी जी एल और जो स्टेट पी सी एस होते हैं, और समटाइम्स Banking के अगर आप एग्जाम देने जाते हैं तो रैंडमली कई बार इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि who has bought this company, and अगर टाटा स्टील ने इस कंपनी को खरी-, खरीदा है तो कितने में खरीदा है, 12,100 करोड़ में। तो, तो from that point of view this is important. Uh, next news, Deloitte most valuable brand for fourth Brand Finance Global 500 2022 ranking. तो रिसेंटली ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2022 की रैंकिंग रिलीज हुई, जिसके according Deloitte has become the most valuable commercial services brand. तो इसके, इस, इसके, इस रैंकिंग के अकॉर्डिंग जो डेलॉइट है सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल ब्रांड बन के निकली है Deloitte company. Fine. Uh, Kiran Bedi's new book Fearless Governance released. Uh, Kiran Bedi ने अपनी एक नई बुक लिखी है जिसका नाम है Fearless Governance, and that book was launched by Indra Nooyi and this was published by Diamond Books. तो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि किरण बेदी ने रिसेंटली ये बुक लिखी। What was the name of that book? The name of the book is Fearless Governance, and who has launched that book? The person is Indra Nooyi, and who was the publisher? It was published by Diamond Books. और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है that Kiran, Kiran Bedi was twenty fourth lieutenant governor of Puducherry. ये 24वीं, अ, लेफ्टिनेंट गवर्नर रही है पुडुचेरी की। All right, now CSK becomes first Indian sports establishment to gain unicorn status. तो, अ, हाल ही में जो चेन्नई सुपर किंग है that has become the first sports enterprise, वो पहली स्पोर्ट्स एंटरप्राइज है जिसने यूनिकॉर्न स्टेटस हासिल किया है। और ये यूनिकॉर्न स्टेटस क्या होता है कि कोई भी कंपनी अगर एक बिलियन डॉलर का, एक बिलियन डॉलर का जो वैल्यूएशन क्रॉस कर लेती है, दैट कंपनी और that firm has becomes a unicorn. तो सी एस के ने दैट, uh, उस मार्क को क्रॉस कर लिया है। Now, uh, CSK is the first sports establishment, first sports enterprise to become a unicorn. All right, so that was all. तो आज की ये न्यूज़ थी। I hope you like the session. Thank you.